नमस्कार साथियों, मैं Rajneesh Pandey Semstar Global School online classes में आपका स्वागत है। जैसा कि हम लोगों ने अपने पहले भाग में वर्ण और वर्णमाला के प्रथम भाग में वर्ण और वर्णमाला के बारे में पढ़ा था, उस कड़ी में हमने क्रमशः वर्ण वर्ण का अर्थ, उसकी परिभाषा और उसके प्रकारों की चर्चा की थी। साथ ही उच्चारण स्थान का भी हमने चर्चा किया था। अब उसी कड़ी में, उसी के दूसरे भाग में हम वर्ण के दूसरे प्रकार या वर्णमाला के दूसरे भाग जिसे कि हम व्यंजन कहते हैं, उसके ऊपर हम चर्चा करने चल रहे हैं। तो सर्वप्रथम यह देख लें कि हमने पहले भाग में किन किन चीज़ों के ऊपर पढ़ने में फोकस किया था, देख लें। कक्षा सात कक्षा सात कहने के लिए है, लेकिन इसमें छः, सात, आठ तीनों कक्षाएँ आ जाएँगी, चूँकि लगभग समान ही है तीनों का पाठ्यक्रम व्याकरण की दृष्टि से। तो इसमें वर्ण और वर्णमाला, अर्थ, परिभाषा, प्रकार और उच्चारण स्थान, इसी कड़ी में अब हम क्रमशः व्यंजन वर्णों का अध्ययन करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले हम सबसे पहले ये देख लें कि स्वरों को पढ़ते समय एक चीज हमने संख्या तो ग्यारह बताई, उसी में दो और चीजें आती हैं जिन्हें अयोगवाह कहा जाता है, क्रमशः अनुस्वार और विसर्ग उन्हें कहा जाता है। इनको अयोगवाह कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि ना तो ये स्वर हैं और ना ही पूरी तरह से व्यंजन है, इसीलिए इन्हें अयोगवाह कहा जाता है। एक जिसमें बिंदी ऊपर होती है इसे अनुस्वार कहते हैं, और दूसरा जिसे अह कहते हैं, जिसमें ह ह लगभग निकलता है उच्चारण में, उसे हम विसर्ग कहते हैं। ठीक है, तो ये दोनों पूरी तरह से ना तो स्वर है ना व्यंजन है, और इन दोनों का किसी के साथ योग नहीं होता, इसीलिए इन्हें अयोगवाह कहा जाता है। अब वर्णमाला के दूसरा जो प्रकार है वह व्यंजन है, स्वरों के तदंतर। तो व्यंजन किसे कहते हैं? व्यंजन वे वर्ण होते हैं जो स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं, या हम यूँ कह लें कि व्यंजन जो वर्ण होते हैं वह स्वरों पर आश्रित होते हैं या निर्भर होते हैं। और सभी व्यंजनों में आ स्वर की जो मात्रा है वह समाहित रहती है, समाई हुई रहती है। तो व्यंजन वे वर्ण हो गए जो स्वर वर्णों की सहायता से बोले जाते हैं या जो स्वर वर्णों के ऊपर आश्रित होते हैं, निर्भर होते हैं। अब इन व्यंजनों को तीन भागों में बांटा गया है। पहले हम ये देख लें कौन कौन से व्यंजन हैं। यहाँ पे हम देखें क, ख, ग, घ, अंगा, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, अण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व और श, स, स, ह।
तो इस प्रकार से ये पूरे व्यंजन वर्ण हैं। अब इन्हें तीन अलग अलग भागों में बांट दिया गया है, जिसमें क्रमशः का से लेकर के, का से लेकर के यहाँ माँ तक के व्यंजनों को स्पर्श व्यंजन कहा जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, लाल कलम से इसे रेखांकित किया गया है। तो का से माँ तक के व्यंजनों को स्पर्श व्यंजन कहा जाता है। स्पर्श व्यंजन उन्हें क्यों कहा जाता है? क्योंकि जब इनका उच्चारण किया जाता है तो जो हमारी प्राणवायु होती है, श्वास होती है, वह मुख के आंतरिक भाग को कहीं ना कहीं स्पर्श करते हुए बाहर निकलती है। इसीलिए क्रमशः का, का से लेकर के माँ तक के व्यंजनों को स्पर्श व्यंजन कहा जाता है। तदंतर या रा ला वा आते हैं, इन्हें अंतस्थ कहा जाता है। इन्हें अंतस्थ व्यंजन कहा जाता है, इन्हें अर्ध स्वर भी कहा जाता है। सर्वप्रथम हम यह जान लें कि इन्हें अंतस्थ व्यंजन क्यों कहा जाता है, क्योंकि जब इनका उच्चारण होता है तो जिह्वा पूरी तरह से मुख के भागों को स्पर्श नहीं करती है। मैं अपनी परिभाषा पुनः दोहरा रहा हूं कि या र ल व के उच्चारण में जिह्वा मुख के आंतरिक भागों को पूरी तरह से स्पर्श नहीं करती है, इसीलिए इन्हें अंतस्थ कहा जाता है, अंतस्थ व्यंजन कहा जाता है। और इन्हीं व्यंजनों को अर्धस्वर व्यंजन भी कहा जाता है। अर्धस्वर मतलब जो आधे स्वर हों, ठीक है। उसके बाद श है, स और स ह, इन्हें ऊष्म व्यंजन कहा जाता है। ऊष्म व्यंजन क्यों कहा जाता है? क्योंकि इनके उच्चारण में जो प्राणवायु होती है वह मुख के बाहर आते समय उसका मुख के अन्य भागों के साथ घर्षण होता है, एक प्रकार की ऊष्मा उत्पन्न होती है, इसीलिए इन्हें ऊष्म व्यंजन कहा जाता है। ठीक है। अब उसके साथ साथ एक चीज और जानने वाली है, वो ये कि इन व्यंजनों को इनके वर्ग के पहले अक्षर के आधार पर इन्हें वर्ग में बांट दिया गया है। जैसे का है, का वर्ग नाम दिया गया। अब अगर हम का वर्ग की बात करें तो का वर्ग में क, ख, ग, घ अंगा आएंगे। इसी प्रकार से च वर्ग नाम दिया गया है, जिसके अंतर्गत च, छ, ज, झ, ञ आएंगे। ट वर्ग की बात करें, ट, ठ, ड, ढ, अण आएंगे। इसी प्रकार ता वर्ग और पा वर्ग। तदंतर इनके उच्चारण स्थान की बात की जाती है। इनका उच्चारण स्थान क्या है वो भी हम देख लें। का वर्ग जो है, का वर्ग अर्थात का, ख, ग, घ, अंगा, इसका उच्चारण कंठ है, कंठ जिसे हम गला कहते हैं। च वर्ग जिसमें च, छ, ज, झ, ञ आते हैं, इनका उच्चारण स्थान तालु है। ट वर्ग जिसके अंतर्गत ट, ठ, ड, ढ, अणा आते हैं, इसका स्थान मूर्धा है। उच्चारण स्थान की बात हो रही है, ये मुख के जिस भाग से बोले जा रहे हैं उसे हम उच्चारण स्थान कहते हैं। ता वर्ग का उच्चारण दंत से होता है और पा वर्ग का उच्चारण ओष्ठ से अर्थात होठों की सहायता से किया जाता है।
फिर अगर हम इन अंतस्थ व्यंजनों की बात करें, या, रा, ला, वा तो इन सभी का उच्चारण अलग अलग है। या का उच्चारण तालु से, रा का उच्चारण मूर्धा से, ला का उच्चारण दंत से और वा का उच्चारण ओष्ठ से होता है। मैं एक बार फिर से दोहरा दूँ, या का उच्चारण तालु से, रा का उच्चारण मूर्धा से, ला का उच्चारण दंत से और वा का उच्चारण ओष्ठ से होता है। ठीक है? तदंतर ये हमारे ऊष्म व्यंजन है, इनका भी उच्चारण स्थान अलग अलग है। इसी के आधार पर इन्हें, इन तीनों साओं को जो है अलग अलग बोला भी जाता है। आप देख सकते हैं, यहाँ पे या तालु से, रा मूर्धा से, ला जो है दंत से, वा ओष्ठ से। सा की बात करें तो इस इस शा का उच्चारण तालु से होता है। यही कारण है कि इसे हम तालव्य सा कहते हैं। दूसरा सा, जिस, जिसका उच्चारण स्थान मूर्धा है, इसीलिए इसे हम मूर्धन्य सा कहते हैं। और तीसरा सा, जो, जिसका उच्चारण दंत से होता है, इसे हम दंत सा कहते हैं। और हा का उच्चारण कंठ से होता है। उच्चारण की दृष्टि से ये तीनों सा बहुत ही महत्वपूर्ण है और प्रतियोगी परीक्षाओं में या कक्षाओं में भी ये चीज़ें बच्चों से पूछी जाए या बच्चों की सामान्य जानकारी में अगर पूछा जाए तो वो सामान्यतः वही रटी रटाई बातें बताते हैं कि सरौता वाला सा, सलजम वाला सा, वो ठीक नहीं है। आप इनका सही उच्चारण स्थान जाने, ये तालव्य सा है, ये मूर्धन्य सा है, ये दंत सा है। और इस चीज़ की आवश्यकता प्राइमरी स्तर पर बच्चों को बताई जाए, वन फिफ्थ सिक्स सेवन बताया जाए कि हाँ कौन से सा का उच्चारण स्थान कौन सा है, कौन सा दंत सा है, कौन सा मूर्धा और कौन सा तालु है। तो इस प्रकार से व्यंजन को तीन भागों में बांटा गया, स्पर्श, अंतस्थ और ऊष्म। उसके बाद सभी का उच्चारण स्थान का वर्ग क्रमशः तालु, कंठ का, चा वर्ग तालु, टा वर्ग मूर्धा, ता वर्ग दंत, पा वर्ग ओष्ठ। अंतस्थ व्यंजनों का उच्चारण अलग अलग जगहों से, तालु से, मूर्धा से, दंत से, ओष्ठ से, सा का तालु से, शा का मूर्धा और सा का दंत से और हा का कंठ से। तो ये हुआ। तदंतर अगर हम आगे बढ़ें तो देखें, इसके अलावा कुछ और भी चीज़ें हैं जिन्हें हम संयुक्त व्यंजन कहते हैं। संयुक्त का मतलब होता है एक से अधिक व्यंजनों के योग से बने हुए व्यंजन। संयुक्त मतलब एक से अधिक। यहाँ पे एक श है जो कि अरहित का और मूर्धन्य सा से बना हुआ है। दूसरा संयुक्त व्यंजन त्रा है जो कि अरहित त और र के योग से बना है। उसके बाद ज्ञा है जो कि अरहित ज और ञ के योग से बना है। उसके बाद है श्र जो कि अरहित श और सा और रा के योग से बना हुआ है। तो ये चार संयुक्त व्यंजन हुए, ठीक है।
उसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पर कुछ प्रश्न हैं जिसके द्वारा हम इस पाठ के महत्वपूर्ण प्रश्नों को समझ सकते हैं। पहला प्रश्न, अयोगवाह किन्हें कहते हैं और क्यों कहते हैं? मैंने कहा ना, अन और आहा को अयोगवाह कहा जाता है। उन्हें अयोगवाह क्यों कहा जाता है? क्योंकि उनका ना तो स्वर के साथ योग होता है, ना तो व्यंजनों के साथ। तदंतर दूसरा प्रश्न है, व्यंजन वर्णों को कितने भागों में बांटा बांटा गया है? तीन भागों में बांटा गया है, आपको पता है, स्पर्श, अंतस्थ और ऊष्म। अब वो व्यंजन कौन कौन से हैं, ये काम आपको करना है, उसको लिखना है पूरा शीर्षक के साथ। फिर तीसरा प्रश्न है, संयुक्त व्यंजन कौन कौन से हैं? ये सामने लिखे हुए हैं संयुक्त व्यंजन, क्ष, त्र, ज्ञ और श। ठीक है, एक महत्वपूर्ण बात मैं और कहना चाह रहा था, इस श का उच्चारण करते समय उसमें का आना चाहिए, जैसे कक्षा, कक्षा नहीं कक्षा बोलते हैं उसको, तुम किस कक्षा में पढ़ते हो। ठीक है, तो ये उच्चारण का भी ध्यान पे रखना चाहिए। इस भाग में इतना ही। तब तक स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए।